Hello my dear students, welcome to the channel Rudimental Classes. आप सबका एक बार फिर से इस चैनल पर स्वागत है। जैसा कि हमें पता है कि हम कक्षा 9वीं अध्याय 13 हमारा स्वास्थ्य, पिछले दो वीडियो हमने इस चैनल पर अपलोड किए हैं इसी अध्याय के, जिसमें आप लोग का अध्याय कंप्लीट हो गया है। इसकी स्लाइड्स में जल्दी से आप लोगों को दिखा देती हूँ। इसमें हमने क्या क्या पढ़ा था। पार्ट 1 में हमने स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारक, रोग की पहचान, रोग की पुष्टि, रोग के प्रकार भी पढ़े थे, संक्रामक और असंक्रामक रोग के बारे में भी पढ़ा था। फिर इसका भाग 2 मैं लेकर आई थी, दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। संक्रामक रोग किस तरह से फैलता है और अंग विशिष्ट और ऊतक विशिष्ट अभिव्यक्ति क्या होती है, रोग वाहक क्या होते हैं, रोकथाम और उपचार क्या है, रोग से बचाव किस तरह से किया जा सकता है और अंत में टीकाकरण क्या है। यहाँ तक मैंने आप लोगों को पूरा एक्सप्लेन कर दिया है। इसके दो वीडियो चैनल पर पहले से अपलोड हैं, आप वहाँ से देख लीजिए। तो आज की क्लास में मैं आप लोगों को केवल प्रश्न उत्तर बताने वाली हूँ। तो इस अध्याय के प्रश्न उत्तर आप स्क्रीनशॉट लेकर अपने फेयर कॉपी में ज़रूर लिखिए और याद करिए, क्योंकि परीक्षाएं होंगी आप लोगों की, वार्षिक परीक्षाएं। तो देखिए, सबसे पहला प्रश्न जो आपकी टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है वो है कि कौन सा रोग संक्रामक है। ऑप्शंस हैं रतौंधी, ये देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया रतौंधी, मधुमेह, उच्च रक्तचाप, हैजा। दूसरा प्रश्न है एड्स किसके द्वारा होता है? विषाणु, कवक, जीवाणु, कृमि। तीसरा प्रश्न दिया है कि निम्न में से कौन सा संक्रामक रोग नहीं है? टाइफाइड, कुष्ठ रोग, छोटी माता, रक्त कैंसर। तो इसका सही उत्तर मैं बता देती हूँ आप लोगों को। इसका सही उत्तर है निम्न में से कौन सा रोग संक्रामक नहीं है। तो देखिए, इसमें से जो रतौंधी है ये संक्रामक नहीं है, यानी कि ये नहीं फैलता क्योंकि विटामिन ए की कमी से होता है। इसी प्रकार मधुमेह भी जो है वो भी एक असंक्रामक रोग है, ये भी नहीं फैलता, जबकि उच्च रक्तचाप भी नहीं फैलता। तो इसका सही उत्तर क्या आएगा? हैजा। ये हैजा जो है वो संक्रामक रोग है, अर्थात ये रोगी से स्वस्थ व्यक्ति तक फैलता है। दूसरा प्रश्न है एड्स किसके द्वारा होता है? तो एड्स जो है वो HIV virus के द्वारा होता है, तो इसका सही उत्तर आएगा विषाणु। और कौन सा रोग संक्रामक नहीं है? तो इसमें से देखिए टाइफाइड तो ये रोग फैलता है, कुष्ठ रोग भी फैलता है, छोटी माता भी फैलती है। तो सही उत्तर क्या है? रक्त कैंसर। ये इसके सही उत्तर हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए मैंने उत्तर लिख भी दिया है, हैजा, विषाणु और रक्त कैंसर। अगला प्रश्न दिया है अच्छे स्वास्थ्य की दो आवश्यक स्थितियां लिखिए। तो अच्छा स्वास्थ्य का अर्थ है अच्छा महसूस करना। तो स्वास्थ्य वह स्थिति है जिसमें शारीरिक, मानसिक तथा कौशलयुक्त कार्य अपनी क्षमता और दक्षता के साथ जिसे पूरा किया जा सकता है। तो अच्छे स्वास्थ्य की दो स्थितियां निम्न प्रकार हैं। पहली क्या कि व्यक्ति को किसी भी प्रकार की शारीरिक असुविधा नहीं होनी चाहिए, और दूसरा वह अपने कार्यों को कुशलतापूर्वक कर सके। तो ये दो कंडीशन, स्थितियां यदि वो फुलफिल करता है तो ऐसा माना जाता है कि व्यक्ति का स्वास्थ्य अच्छा है।
अगला प्रश्न, मैंने यहाँ पे IMP लिखा है क्योंकि यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। रोग होने के किन्हीं दो प्रमुख कारकों को लिखिए। तो दो, ये मैंने आप लोगों को दो वीडियोस में भी समझाया है। तो इसका उत्तर यह है, दो प्रमुख कारक, तात्कालिक कारक और एक है सहायक कारक। तो तात्कालिक कारक वह है जिसकी वजह से कोई रोग होता है। जैसे उदाहरण के लिए मलेरिया रोग का कारण क्या है? प्लाज्मोडियम। टाइफाइड का कारण जो होता है वो साल्मोनेला टाइफी नाम का एक जीवाणु है, वो है। तो कोई भी जीवाणु या विषाणु जिसके कारण रोग होता है उसे हम क्या बोलते हैं? तात्कालिक कारण बोलते हैं। दूसरा आता है सहायक कारण। तो सहायक कारण जो है वो क्या है? ऐसी परिस्थितियां हैं जो तात्कालिक कारण के लिए क्या होती, मददगार होती हैं। जैसे मान लीजिए आसपास गंदगी है, पानी जमा हुआ है, पीने के लिए स्वच्छ पानी नहीं है, व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम है, तो ये सब क्या करते हैं, व्यक्ति को रोगी बनाने में सहायता करते हैं। तो इन्हें हम क्या कहते हैं? सहायक कारक। अगला प्रश्न है, पिछले एक वर्ष में आप कितनी बार बीमार हुए, बीमारी क्या थी? फिर इसके आधार पे ऑप्शन दिया है, इन बीमारी को हटाने के लिए आपने अनिवार्य दिनचर्या में क्या परिवर्तन करेंगे, इन बीमारी से बचने के लिए आप अपने आस पड़ोस में क्या परिवर्तन करना चाहेंगे। अब देखिए ये जो प्रश्न है ये हर स्टूडेंट का अलग अलग हो सकता है, इसलिए मैंने इसका उत्तर नहीं दिया, मैं सिर्फ आपको इसके उत्तर समझा देती हूँ। जैसे मान लीजिए उदाहरण के लिए एक वर्ष में आप 2 बार बीमार पड़े, तो आप लिख सकते हैं कि पिछले एक वर्ष में मैं 2 बार बीमार पड़ा और मुझे सर्दी खांसी हुई। ठीक। अब इन बीमारी को हटाने के लिए आप अपनी दिनचर्या में क्या परिवर्तन करेंगे, तो आपको ध्यान देना चाहिए कि आपको सर्दी खांसी कब हुई थी। मान लीजिए उदाहरण के लिए जैसे ही गर्मी से बरसात का मौसम आया तो आपको सर्दी खांसी हो गई, तो आप क्या बताएंगे कि हम अपने दैनिक दिनचर्या में अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे, संतुलित भोजन लेंगे, व्यायाम करेंगे और ऐसी चीज़ों से बचेंगे जो हमारे शरीर के स्वास्थ्य के लिए सही नहीं है। आस पड़ोस में क्या परिवर्तन करना चाहेंगे, तो गंदगी ना हो, जमा हुआ पानी ना हो, ये सारे परिवर्तन हम क्या करना चाहेंगे, अपने आस पड़ोस में करना चाहेंगे। तो यहाँ पर आप कोई और बीमारी यदि आपको हुई है तो आप उसके बारे में लिख सकते हैं। ठीक, तो इसीलिए मैंने इसका उत्तर नहीं दिया है, वैसे मैंने आपको उत्तर यहाँ पर बता दिया। फिर एक बच्चा अपनी बीमारी के विषय में नहीं बता पा रहा है तो हम कैसे पता करेंगे कि बच्चा बीमार है और उसे कौन सी बीमारी? तो इसका उत्तर बड़ा ही सरल है। हम कैसे पता करेंगे बच्चे में बीमारी नहीं बता पा रहा है, इसका मतलब ये है कि वो बच्चा जो है वो छोटा है। तो यदि बच्चे की सक्रियता में कमी है, ठीक से खेल नहीं रहा या ठीक से खाना नहीं खा रहा जैसे वो हमेशा खाता है, तब हमें लगेगा कि बच्चा क्या है, बीमार है। बहुत ज़्यादा छोटा होता है तो आपने देखा होगा कि बच्चे बहुत रोते हैं बिना कारण के, जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं। और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो थोड़े से बड़े हो गए हैं लेकिन अपनी बीमारी नहीं बता पाते, पर वो ठीक से खाते नहीं, ठीक से खेलते नहीं, तो पता चल जाता है कि बच्चा बीमार है। फिर उसे कौन सी बीमारी है, तो कौन सी बीमारी है ये हम कैसे पता करेंगे, उसे डॉक्टर के पास ले जाएंगे, उसका प्रॉपर चेकअप कराएंगे, टेस्ट होगा तो हमको पता चल जाएगा कि उसे कौन सी बीमारी है।
अगला प्रश्न है, संक्रामक और असंक्रामक रोग के बीच क्या भिन्नता है? प्रत्येक रोग का एक उदाहरण। यहाँ प्रिंटिंग मिस्टेक है, रोग लिख दिया, ये रोग है ना, इसे मैंने रेड कलर से लिखा है। ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ऐसे रोग जो रोगी व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति तक विभिन्न माध्यम से फैलते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? संक्रामक रोग। और यह माध्यम जो है वो क्या क्या हो सकता है? पीने का जल, भोजन, वायु, या रोगी को छूने से, रोगी के कपड़े इस्तेमाल करने से, उसके साथ खाना खाने से ये आसानी से फैल जाता है। उदाहरण है कोरोना, सर्दी जुकाम, हैजा, प्लेग, त्वचा संबंधी रोग। ये सारे रोग जो हैं वो कैसे रोग हैं? संक्रामक रोग हैं और ये फैलते हैं। दूसरा है इसका जो अंतर पूछा है तो दूसरे में देखिए, ऐसे रोग जो संक्रमण कारक के द्वारा नहीं होते, अर्थात वो नहीं फैलते और उनके कारक अलग अलग होते हैं और यह रोगी व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति तक नहीं फैलते, उन्हें हम क्या कहते हैं? असंक्रामक रोग कहते हैं। सीधा अर्थ यह है कि ये रोग रोगी व्यक्ति तक ही सीमित रहेंगे, ये स्वस्थ व्यक्तियों में नहीं फैलते। जैसे ब्लड कैंसर, मोटापा, कुपोषण, सिकल सेल एनीमिया, उच्च रक्तचाप, रतौंधी इत्यादि। मान लीजिए आपका कोई मित्र है जो बहुत मोटा है, यानी कि मोटापे से ग्रस्त है, तो ऐसा नहीं होगा कि आप उसके साथ रहते हैं तो घूमते हैं तो आप मोटे हो जाएंगे। ये असंक्रामक रोग है जो कि अलग अलग कारकों पर निर्भर करता है। फिर अगला प्रश्न है, देखिए, निम्नलिखित में से किन परिस्थिति में आपके बीमार होने की संभावना सर्वाधिक है? प्रश्न क्रमांक 8 और प्रश्न क्रमांक 9। ये प्रश्न मैंने यहाँ पे लिख दिया, अभी उत्तर इधर देखते हैं ना। तो उपरोक्त तीनों में से जब मित्र खसरा से पीड़ित है तब आपके बीमार होने की संभावना सबसे ज़्यादा है, क्योंकि खसरा एक संक्रामक बीमारी है जो कि रोगी व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति तक पहुंचती है। फिर प्रश्न क्रमांक 8 में पूछा गया, रोग प्रतिरोधक क्षमता क्या होती है? ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसे मैंने ग्रीन कलर से लिखा इसलिए। प्रत्येक जीव के शरीर के भीतर विशेष प्रकार की कोशिका का समूह पाया जाता है जो क्या करता है, रोग के कारक को पहचान कर उन्हें नष्ट करता है और रोग से उस जीव की रक्षा करता है। यह प्रणाली प्रतिरक्षा तंत्र कहलाती है और इस प्रकार रोग से लड़ने की क्षमता को ही हम क्या कहते हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता कहते हैं। यदि रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी है तो हमारा शरीर पहले ही रोग के कारकों से लड़कर उन्हें नष्ट कर देगा और हम बीमार नहीं पड़ेंगे। जैसे उदाहरण के लिए आप सबने यह महसूस किया होगा कि जब मौसम बदलता है तो बहुत सारी बीमारियां होने लगती हैं, परंतु ऐसा नहीं होता कि पूरे के पूरे व्यक्ति बीमार पड़ जाते हैं। मौसम तो सबके लिए बदला है, लेकिन फिर भी सभी लोग थोड़ी बीमार पड़ते हैं। तो संक्रमण लगभग सभी को होता है, परंतु जिसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता अधिक होती है वह बीमार नहीं पड़ता और जिसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होती है वह जल्दी बीमार पड़ जाता है। फिर अंतिम प्रश्न है, रोग की रोकथाम उसके उपचार से बेहतर है, इस कथन की सार्थकता बताने के लिए कोई एक उदाहरण दे। देखिए, अभी आपको पता है कि वर्तमान समय में कोरोना बहुत फैला हुआ है, तो सबसे अच्छा उदाहरण लेकर आपको जो उत्तर लिखना चाहिए वो कोरोना का ही है। तो रोग के उपचार रोग की रोकथाम, रोकथाम का अर्थ होता है कि रोग होने से पहले ही रोक लेना, है ना। तो इस कथन की सार्थकता यहीं से सिद्ध होती है कि वर्तमान समय में कोरोना के लिए सरकार ने अनेक प्रयास किए और सब में बार बार यही जागरूकता लाने का प्रयास किया गया कि बचाव ही उपाय है। किसी भी रोग के लिए रोकथाम बहुत महत्वपूर्ण होती है क्योंकि यह हमें बीमार होने से बचाती है और एक बार बीमार हो जाने के पश्चात कई रोगों में दीर्घकालिक प्रभाव हमारे शरीर पर पड़ते हैं जो कि उपचार के बाद भी नहीं जाते। इसके अलावा रोग हो जाने के पश्चात आर्थिक बोझ, क्योंकि आप जब आप उपचार कराने जाओगे तो आप दवाइयाँ लोगे, खरीदोगे, डॉक्टर को दिखाओगे, है ना, तो आर्थिक बोझ बढ़ता है। साथ ही साथ मानसिक और शारीरिक परेशानी का भी सामना करना पड़ता है। तो आर्थिक बोझ, मानसिक और शारीरिक परेशानी सबसे बचने के लिए क्या किया जाना चाहिए? उपचार के बजाय उसके रोकथाम पर ही ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। इसके अलावा ये तो आपके पीछे प्रश्न अभ्यास में जो दिए हैं वो पूर्ण हो गए, परंतु दो और महत्वपूर्ण प्रश्न मुझे लगे जो आपकी पुस्तक में होने चाहिए थे और आपको इनका कारण पता होना चाहिए। बहुत छोटे से प्रश्न हैं जिसके उत्तर यहाँ पर देख लीजिए। निम्न रोगों के कारण लिखिए। तो एड्स, पीलिया, मलेरिया, रतौंधी, मधुमेह। तो एड्स का कारण होता है HIV विषाणु, मलेरिया का कारण होता है प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ और मादा एनाफिलिस मच्छर क्या है, वाहक है। पीलिया का कारण है हेपेटाइटिस विषाणु, रतौंधी का कारण है विटामिन ए की कमी, मधुमेह का कारण होता है इंसुलिन नाम का जो हार्मोन है उसका शरीर में कम हो जाना। और एक अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न है वो है टीकाकरण क्या है। हालांकि मैंने टीकाकरण आपको पिछले वीडियो में बहुत अच्छे से समझाया है, आप चाहें तो वहां से भी उत्तर लिख सकते हैं, लेकिन शॉर्ट में इसका उत्तर यह है कि टीकाकरण वह उपाय है जिसके द्वारा किसी रोग विशिष्ट के प्रति शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न की जाती है। इस प्रक्रिया में शरीर में जीवाणुओं या विषाणु की नियंत्रित मात्रा शरीर में प्रवेश कराते हैं, जिससे रोग का हल्का आक्रमण होता है। आपने कई बार महसूस हुआ किया होगा कि छोटे बच्चों को जब टीका लगवा के आते हैं, इंजेक्शन लगवा के, तो उनको हल्का बुखार आ जाता है और बच्चा 2 दिन तक बहुत परेशान होता है। तो क्या होता है, जिस भी रोग का टीका लगाया गया है उसका संक्रमण थोड़ा सा होता है और जब पुनः शरीर में इसी प्रकार का संक्रमण होता है तो रोग से लड़ने की क्षमता बढ़ जाती है। इसका अर्थ यह हुआ कि जीवन काल में कभी भी आगे जाके यदि उस बीमारी का आक्रमण उसके शरीर में होगा तो उसके शरीर में रोग से लड़ने की क्षमता पहले ही मौजूद रहेगी। तो टीकाकरण यही होता है। आज के लिए केवल इतना ही। यदि आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हम इसके अगले वीडियो में आपके लिए अगला चैप्टर लेकर आएंगे, ध्वनि। So thank you, keep watching, like, share and subscribe the channel.